आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
In this question we have given an air capacitor has a plate 6 centimeter in diameter. At what distance should the plates be placed so as to have the same capacitance as a sphere of diameter 90 centimeter? तो यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या है, एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसमें एयर प्लेटों के बीच में भरी है। तो प्लेट का जो हमें डायमीटर गिवन है 6 सेंटीमीटर, तो मान लेते हैं प्लेट का रेडियस कितना था आर, तो आ जाएगा आर हमारे पास डायमीटर का आधा 3 सेंटीमीटर। इंपॉर्टेंट बात है जो स्मॉल are है वो हमारे पास क्या है, जो ईच प्लेटें थी उसका रेडियस। इस तरह से हमारे पास ये प्लेट का रेडियस है। अब यहाँ से देख सकते हो कैपेसिटर बनाने के लिए दो प्लेटें चाहिए होगी। अगर आप साइड व्यू देखोगे तो प्लेटें इस तरह से सर्कुलर प्लेटें दोनों होंगी, ठीक। दो हमारे पास प्लेटें सर्कुलर प्लेटें आमने सामने इस तरह से रखी गई है। जो ऑब्जर्वर हमारे पास साइड से दिखेगा तो इस तरह से बोलेगा। और ईच प्लेट की जो रेडियस आप देख सकते हो कितना हमारे पास ये 3 सेंटीमीटर, तो इस प्लेट का भी रेडियस कितना होगा आर। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि दोनों प्लेटों को कितनी डिस्टेंस पे रखा जाए। मान लेता हूँ दोनों प्लेटों के बीच की डिस्टेंस डी है, सो that कि इस दोनों प्लेटों का जो कैपेसिटेंस होगा कोई एक स्फेरिकल कैपेसिटर जिसका डायमीटर 90 सेंटीमीटर है उसके बराबर हो जाए। क्लियर। तो अगर आप फ्रंट व्यू देखोगे तो साइड व्यू से आपको सर्कल दिख रहा था, फ्रंट व्यू से देखोगे तो इस तरह से आपको पैरेलल प्लेट कैपेसिटर दिखेगा। दोनों प्लेटें इस तरह से दिख रही होंगी। ये देखो कैपेसिटर बन गया। दोनों प्लेटों के बीच की जो डिस्टेंस हो जाएगी वो कितना हो जाएगा हमारे पास डी। अगर इस तरह से हमारे पास दो प्लेटें हैं उनका अगर कैपेसिटेंस पूछा जाए तो सी कैसे निकालते थे, फॉर्मूला होता था A epsilon naught divided by D. A क्या होता है, प्लेट का क्रॉस सेक्शन एरिया। तो साइड से देखोगे जो हमारे पास एरिया आएगा ये वाला क्या होगा, एक सर्कुलर प्लेट है तो एरिया इसका क्या आ जाएगा पाई आर स्क्वायर। तो एरिया यहाँ से निकाल सकते हो पाई आर स्क्वायर। एप्सिलॉन नॉट क्या होगा वो तो आपको पता ही है, डी। डी क्या होता है, दोनों प्लेटों के बीच की डिस्टेंस। क्लियर। तो ये आ गया हमारे पास कैपेसिटेंस। अब ये कहा जा रहा है कि जो ये हमारे पास प्लेटों का कैपेसिटी, जो अभी दोनों प्लेटों के बीच में एयर भरा गया था, तो ये हमारे पास प्लेटों का कैपेसिटेंस ये हो गया। ये जो कैपेसिटेंस है बराबर है कोई एक स्फेरिकल कैपेसिटर गिवन है जिसकी डायमीटर हमें 90 सेंटीमीटर है। ये हमारे पास स्फेरिकल कैपेसिटर है जिसका रेडियस मान लेता हूँ कैपिटल आर है, इसका डायमीटर हमें गिवन है, डायमीटर मान लेता हूँ कैपिटल डी है कितना 90 सेंटीमीटर। तो इस स्फेरिकल कैपेसिटर का जो रेडियस होगा वो 90 का आधा कितना हो जाएगा 45 सेंटीमीटर। एक स्फेरिकल कैपेसिटर है, अगर उसका आप कैपेसिटेंस निकालते हो फॉर्मूला क्या होता है C equals to four pi epsilon naught R. आपको पता होना चाहिए अगर दो प्लेटें हैं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर तो उस केस में कैपेसिटेंस का फॉर्मूला कितना होता है A epsilon naught divided by D. कब, जब प्लेटों के बीच में एयर रहता है तो। तो यहाँ पे एयर कैपेसिटर बोला ही गया है। दूसरा, अगर कोई हमारे पास स्फेरिकल कैपेसिटर है तो उसका कैपेसिटेंस कितना होता है four pi epsilon naught R. दोनों को इक्वेट कर दो आपको आंसर मिल जाएगा। आपको स्मॉल डी कैलकुलेट करना था। डी क्या था, प्लेटों के बीच की डिस्टेंस। तो दोनों कैपेसिटर को बोला गया है सेम है, तो A epsilon naught by D is equals to यहाँ पे आ जाएगा four pi epsilon naught into R. Epsilon naught से एप्सिलॉन नॉट कैंसिल होगा, ए की जगह पे आप रख सकते हो पाई आर स्क्वायर। इंपॉर्टेंट दैट कि जो ये एरिया होता है इस प्लेट का होता है, ठीक।
तो प्लेट का जो क्रॉस सेक्शन एरिया होगा कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, क्योंकि प्लेट का रेडियस हमें गिवन है 3 सेंटीमीटर, डिवाइडेड बाई डी आ जाएगा इज इक्वल्स टू यहाँ पे क्या आ जाएगा 4 पाई इंटू क्या होगा आर। अच्छा एक चीज़ आप देख सकते हो, पाई से पाई भी यहाँ पे भी कैंसिल हो जाएगा। ये कैपिटल आर क्या था, जो हमारे पास स्फेरिकल कैपेसिटर था उसकी रेडियस, तो पाई से ये पाई भी उड़ गया। तो यहाँ से अगर देखोगे डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, देखो R square, R square divided by four R, ठीक। अब आप देख सकते हो D is equals to R कितना है 3 सेंटीमीटर, मतलब 3 into ten to the power minus two, प्लेटों का जो रेडियस था इसका स्क्वायर करो divided by four into small R, sorry capital R 45 centimetre given है, तो 45 into ten to the power minus two कर दो। तो यहाँ से जो प्लेटों के बीच की डिस्टेंस आ जाएगी वो वैल्यू आएगी हमारे पास, देखो 3 का स्क्वायर होगा 9 into ten to the power minus four divided by four into forty five into ten to the power minus two, तो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, क्लियर। यहाँ पे देखोगे फाइव टू फाइव फोर जो है क्या होगा 20, तो ऊपर क्या बचेगा हमारे पास, देखो ten to the power minus four से ten to the power minus two cancel हो जाएगा, ऊपर बचेगा हमारे पास ten to the power minus two divided by यहाँ पे क्या आ जाएगा 20, तो वन बाई ट्वेंटी, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, देखो ये जो वैल्यू आएगी वन बाई ट्वेंटी होता है zero point zero five into ten to the power minus two metre, मतलब ये वैल्यू बहुत कम आ रही है, आप देख सकते हो। इसको ऐसे में लिख सकता हूँ, देखो जीरो पॉइंट फाइव इंटू यहाँ पे आ जाएगा ten to the power minus three, ये किस में आएगा मीटर में आएगा, तो आप ऐसे लिख सकते हो जो प्लेटों के बीच की डिस्टेंस होगी वो आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, ये क्या आ जाएगा हमारे पास एम एम में। तो ये हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। दोनों प्लेटों के बीच की जो डिस्टेंस आएगी वो हमारे पास एम एम में आ रही होगी zero point five. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।